दोस्तों ये है जेवरोनिक्स की तरफ से आने वाला 32 इंच का एक कर्ब डिस्पिले वाला मोनीटर और आज की इस वीडियो में हम इसकी अन्बोक्सिंग करने वाले हैं और आपको मैं ओनेश्ट रिज्यू देने वाला हूँ कि आपको इस मोनीटर को पर्चेस करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए इस मोनीटर में आपको कौन कौन से फीचर्स मिल जाते हैं तो अब हम इसे डब्बे से बाहर निकालते हैं और इसके बाद मैं आपको इसका लुक दिखाता हूँ कि ये देखने में आपको किस तरहे का दिखता है यहां पर मैंने पनंई से इसे बाहर कर दिया है और अभी आप लोग देख सकते हो आपको कुछ इस तरहे से इसका एक कर्व डिस्पले वाला लुक देखने को मिल जाता है यहां पर आपको जो साइड में वो आपको काफी कम देखने को मिलेंगे और नीचे की साइड में आपको एक white color का wedge देखने को मिलेगा और यह काफी slim है उपर से आप देख सकते हो और इसका जो look है देखने में यह काफी अच्छा लगता है चलिए दोस्तों अब हम इसे set कर लेते हैं और इसका जो stand है stand मैं आपको 200 nits की brightness देखने को मिल जाती है इसी के साथ यहां पर इसके जो box में जो accessories मिलती है तो इसमें आपको एक power adapter मिल जाता है और साथ ही आप लोगों को एक VGMI cable भी मिल जाती है और दोस्तों यह IPS panel नहीं है यह आपको VA panel देखने को मिल जाता है और इसी के साथ यहां पर यह लोग ले सकते हैं इसकी बात करें performance के बारे में कि मैंने इस monitor को purchase किया है तो यह चलने में कैसा है इसके display के color बगएरा किस तरह से दिखते हैं तो आप लोगों को बता दू मैंने इस monitor को जब purchase किया था purchase करने के बाद में मैंने इस monitor को लगब 5-6 दिन तक यूच किया और मेरे अच्छे color show हो रहे थे और इस monitor में कुछ खास इतने अच्छे color show नहीं हो रहे थे अभी मैं आप लोगों को इस monitor को start करके दिखाता हूं और इसकी display की quality कैसी है वो भी मैं आपको अभी दिखाता हूं तो मैंने यहां पर इसे रख दिया है और अब हम इसे energy supply देंगे और इसक कर दो झाल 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 तो दोस्तो अब हम बात कर लेते हैं कि आपको इस सस्ता मोनीटर देख रहे हैं और वो भी 32 इंच में तो आपके लिए ये काफी अच्छा मोनीटर हो सकता है लेकिन अगर आपको एक क्वाइल्टी में मोनीटर चाहिए जिसकी पर्फोर्मेंस काफी अच्छी हो तो आपको ये मोनीटर बिल्कुल भी बाय नहीं करना चाहिए क् काफी हलके कलर दिखाई पड़ रहे हैं वही मैंने इस मोनीटर को कंपेर किया एच्पी के मोनीटर से तो उसमें भी जो एच्पी के मोनीटर में कलर आ रहे हैं वो काफी अच्छे कलर थे और इसमें काफी भद्दे कलर देखनी को मिल रहे हैं तो अगर हम प्राइस की बात क तक का चाहिए तो आप Samsung का monitor ले सकते हैं लेकिन Samsung का monitor है वो आपको 32 inch का नहीं मिलेगा बलकि आपको 24 inch का या फिर 28 inch का ही मिलेगा तो ये था overall इसके features के बारे में और सभी कुछ information मैंने आपको दे दी है और मैं आपको बता दू मैंने इस monitor को purchase किया इसके बाद मुझे इसके color बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे इसलिए मैंने इस monitor को return मार दिया और अगर आपको जरूरत है एक सस्ते monitor की तो आप इसे purchase कर सकते हैं लेकिन अगर आपको एक अच्छा monitor चाहिए तो लगभग आप लोगों को 28 inch का HP का मिलेगा 18,000 रुपे का आप लोग उसे purchase कर सकते हैं और अगर आपके पास budget कम है तो आप Samsung के monitor को भी purchase कर सकते हैं